नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपका स्वागत है। गाइस तो अगर आप भी मोबाइल या फिर कोई भी प्रोडक्ट ईएमआई पर यानी डेबिट कार्ड के ऊपर ईएमआई पर ख़रीदना चाहते हैं तो ये मौका हो सकता है आपके लिए। जैसे कि अभी तो यहाँ पर amazon पर बहुत ही बड़ा सेल चल रहा है और इस सेल का आप भी लाभ उठा सकते हैं और इसमें आप डेबिट कार्ड पर ईएमआई पर कोई भी प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। इसके लिए क्या करना है वो मैं आपको पूरे डिटेल में इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ठीक है तो उसके बाद में देख सकते हैं यहाँ पर एक स्वच्छ बार दिख रहा है, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर amazon debit card EMI इस तरह से टाइप करना है और इस तरह से टाइप करने के बाद एंटर प्रेस बट दबा देना है और इसके बाद में देख सकते हैं amazon debit card EMI का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो ये क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करता है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस हमें देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ से ही आपको पता चलेगा कि आपको डेबिट कार्ड पर ईएमआई पर कोई भी प्रोडक्ट यानी मोबाइल हुआ, टीवी हुआ, फ्रिज हुआ, वो मिलेगा कि नहीं मिलेगा वो यहाँ से ही पता चलेगा। तो ये करना बहुत ही ज़रूरी है, यानी eligibility, आप एलिजिबल है या ना हो वो समझ यहाँ पर पता करना ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो आपको बता दूँ यहाँ पर कौन-कौन सी बैंक होने ज़रूरी है, जो कि डेबिट कार्ड और HDFC bank का डेबिट कार्ड होना ज़रूरी है, कोटक या फिर एक्सिस बैंक या फिर ICICI बैंक या फिर रेफरल बैंक। यहाँ पर SBI बैंक भी था बट यहाँ पर SBI को निकाल दिया है। अभी यहाँ पर ये पांच ही बैंक है जिसके थ्रू आप यहाँ पर डेबिट कार्ड से ईएमआई पर कोई भी प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको मैं बताना चाहूँगा, तो देख सकते हैं यहाँ पर कुछ S M S my H D F C two, यहाँ पर फाइव सिक्स सेवन सिक्स और सेवन वन टू इस तरह से लिखा है। तो ये जो नंबर है फाइव सिक्स सेवन सिक्स और सेवन वन टू, ये नंबर पर माई एच डी एफ सी करके हमें मैसेज करना होगा। और यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का हमें दे-, देखने को मिलता है। तो डी एस सी एम आई ये लिखना है और उसके बाद में अपना डेबिट कार्ड का लास्ट फोर डिजिट एंटर करना है और उसके बाद में फाइव सिक्स सेवन सिक्स और सेवन डबल एट इस नंबर पर आपको मैसेज कर देना है। तो यहाँ पर एच डी एफ सी का मैं एक मैसेज करके दिखाता हूँ।
यहाँ पर सबसे पहले मैसेज बॉक्स ओपन करना है और उसके बाद में अगर आप HDFC बैंक की eligibility चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर ये टू लिखा हुआ है, यहाँ पर हमें नंबर डाल देना है, जो कि नंबर डालना है फाइव सिक्स और सेवन सिक्स, ठीक है, सेवन सिक्स और यहाँ पर सेवन वन टू ये नंबर डालना है। उसके बाद में यहाँ पर ये जो मैसेज का बॉक्स दिख रहा है इसमें माई एच डी एफ सी यहाँ पर इस तरह से एंटर करना है। उसके बाद में जो भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा बैंक में, यानी H D F C bank में होगा, तो वही नंबर से आपको मैसेज कर देना है। मैसेज करने के बाद हमें एक यहाँ पर मैसेज फिर से मिल जाएगा बैंक की तरफ से। अगर आप एलिजिबल है तो कॉन्ग्रेचुलेशन का ऑप्शन मिलेगा और उसके बाद में आप डेबिट कार्ड से ईएमआई पर यहाँ पर कोई भी प्रोडक्ट यानी मोबाइल हुआ, टीवी हुआ, फ्रिज हुआ, वो बड़े ही आसानी से खरीद सकते हैं।